इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Natural environment जो कि macro environment का एक कंपोनेंट है। Natural environment के अंदर वो तमाम फ़िज़िकल एनवायरनमेंट और सारी नेचुरल रिसोर्सेज जो कि मार्केटर्स के लिए एज एन इनपुट होती हैं और जितना भी Natural environment है वो मार्केटिंग की एक्टिविटीज़ को अफेक्ट करता है। तो इसको हम कहते हैं Natural environment. मतलब कि जितना भी आपका फ़िज़िकल एनवायरनमेंट है उसमें जो भी सीजन चल रहे हैं, जो भी कोई डिज़ास्टर्स हैं या जो भी in the natural environment occurring हो रही है, उसको हम कहेंगे Natural environment. तो उसको देखते हुए जो मार्केटर्स हैं वो अपने प्लान्स बनाते हैं और एक कंटिजेंसी प्लान बना के रखते हैं हमेशा कि अगर ऐसा हो गया या ऐसा हो गया तो हमारा प्लान बी क्या होगा। अब नेचुरल डिज़ास्टर जो हैं वो हमेशा अफेक्ट करते हैं कंपनीज़ को, उनकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज़ को। फॉर एग्ज़ाम्पल इस साल ट्वेंटी ट्वेंटी टू में साउथ एशियन रीजन्स में गर्मी वक्त से पहले या जिस जिस मंथ्स में आती है उस मंथ से पहले आ गई। तो इससे ये हुआ कि जो आ, सर्दियों की चीज़ें थी या उनकी वो उनकी यूजेज जो है वो एकदम से स्टॉप हो गई और गर्मियों की चीज़ें जो हैं उनकी यूजेज स्टार्ट हो गई। फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ अगर कोई रेस्टोरेंट है, अगर वो सर्दियों में सूप सेल करते हैं तो जैसे ही फ़ौरन से गर्मी का सीज़न आया तो उन्होंने सूप को बंद कर दिया और अपने जूसेस जो हैं वो इंट्रोड्यूस कर दिया मार्केट में। तो इसको हम कहते हैं कंटिजेंसी प्लान का कि उनका एक प्लान भी था कि जैसे ही सीज़न अगर फॉर एग्जांपल जल्दी एंड हो जाता है तो अपने अपने जो बेवरेजेस हैं, अपने जो जूसेस हैं वो जल्दी इंट्रोड्यूस कर देंगे। अब नेचर में जो भी कुछ अकरेंस हो रही होती है तो उसको मार्केटर जो है वो प्रिवेंट नहीं कर सकते, बल्कि उसके साथ चलने के लिए अपना एक प्लान भी हमेशा तैयार रखते हैं, जिसको हम कॉन्टिजेंसी प्लान भी कहते हैं, ताकि जो कोई भी डिज़ास्टर आए या कोई भी आ, कोई अर्थक्वेक्स या फिर सुनामी या कुछ इस तरह की चीज़ें आएँ तो उसको किस तरह कोप अप कर सकते हैं। इंटरनेशनल लेवल पर भी आजकल इन्वायरमेंटल स्टेबिलिटी के बारे में बहुत ज़्यादा बात हो रही है और बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है कि इन्वायरमेंटल स्टेबिलिटी में ये होता है कि ऐसी प्रैक्टिसेस करें कंपनीज़ या ऑर्गेनाइजेशंस के वो अपने प्रोसेसेस से जो है वो इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचाए, बल्कि बल्कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली तरीके से जो है अपनी एक्टिविटीज़ को चलाएँ। इसको हम कहते हैं कि इन्वायरमेंटल स्टेबिलिटी के एनवायरनमेंट के जो रिसोर्सेज हैं और बाकी जो चीज़ें हैं उनको नुकसान कम से कम पहुँचे। जो पोल्यूशन का इशू है, वाटर पोल्यूशन, एयर पोल्यूशन और नॉइज़ पोल्यूशन, इन चीज़ों को भी जहन में रखते हैं मार्केटर्स कोई भी अपनी स्ट्रैटेजी बनाने के टाइम। और ग्लोबल वार्मिंग जो एक बहुत बड़ा इशू है Natural environment में, उसको फोकस करते हैं कि कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस ना की जाएं कि जो एयर है उसके अंदर, क्लाइमेट के अंदर इस तरह की गैसेस जाएं जो कि लोगों के लिए नुकसानदेह हों। मार्केटर्स हैं वो हमेशा ट्रेंड से अवेयर रहना चाहिए उनको कि किस तरह का ट्रेंड चल रहा है आजकल, किस तरह के नेचर में क्या आ, कोई डिज़ास्टर है या किस तरह का आजकल ट्रेंड है नेचर का, उसके हिसाब से अपनी स्ट्रैटेजीज़ को बिल्डअप करना चाहिए। इसके साथ साथ गवर्नमेंट इंटरवेंशन भी होती है कि गवर्नमेंट जो है वो पॉलिसीज़ देती है कंपनीज़ के लिए कि आप इस तरह जो है अपने अपने प्रोसेसर चलाएँ कि आप वेस्ट मटेरियल जो है वो अच्छी तरह डिकम्पोज़ करें या फिर अगर पैकेजिंग आप यूज़ कर रहे हैं तो वो रिसाइकलेबल पैकेजिंग हो या फिर बायोडिग्रेडेबल पैकेजिंग हो जिससे जो कि इन्वायरमेंटल फ्रेंडली चीज़ें हैं, जिससे इन्वायरमेंट को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचता। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो हम डिस्कस करते हैं Natural environment में और जो मार्केटर्स हैं वो जब भी अपना कोई स्ट्रैटेजीज़ बनाती हैं तो Natural environment के सारे कंपोनेंट्स को, सारे जो इसके अंदर फीचर्स आते हैं उसको जहन में रखते हुए अपनी स्ट्रैटेजीज़ बिल्डअप करती हैं।